आइए एक बार फिर से हमारे चैनल पर आप सबका स्वागत है। और आज का भी न्यूज IT sector के लिए कुछ अच्छा नहीं है। देखिए यहाँ पे close to 1 lakh tech employees lost jobs in January alone globally. एक महीने यानी जो जनवरी महीने आपका गुजर गया, सो पूरे दुनिया में 1 लाख technical EMPLOYEES जो थे यानी IT sector के, उनका job लॉस हो गया। थोड़ा बारीकी से देखिए इस बात को और हम आपको बताते हैं कि किस प्रकार लगभग 2.5 लाख नौकरियां 2022 यानी 2022 टू 2023 जनवरी तक चली गई, राइट। अब देखिए यहाँ पर जो ले ऑफ नोटिस का एक स्क्रीनशॉट है यहाँ, और उसके बाद देखिए कहता है कि अगर 1 लाख नौकरी आपका ले ऑफ हो गया जनवरी में ग्लोबली, एक महीने की बात है, इसका मतलब है कि यहाँ देखिए 3300 technical employees lost job daily on an average by more than 288 companies worldwide. पूरी दुनिया की 288 कंपनियां, 288 कंपनीज का पर डे जो ले ऑफ है वो 3300 है, जो कि एक चिंता का बात है, जिसमें अमेजन, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, सेल्सफोर्स और अदर्स कंपनियां हैं। अब हम आपको दिखाते हैं, थोड़ी देर आप बने रहिए। IT sector जो इंडिया का है वह भी अभी परेशानी में है और काफ़ी उनको स्ट्रगल करना पड़ रहा है अपनी एम्प्लॉय को रखने में। बट देखिए, it means that more than three three zero zero tech employees. So हम अभी आप इस बात को देख लिए हम लोग। इसके बाद देखते हैं, barring Apple every other big firm has slash job led by Amazon with 18,000 job cuts. अच्छा, अमेजन ने दो बार job कट किए, एक बार 10,000, एक बार 8,000, ठीक है। गूगल विथ 12,000, सो गूगल ने भी 12,000 job कट किए। आप देखते जाइए, माइक्रोसॉफ्ट 10,000 जॉब्स कट्स इन जनवरी। इसके पहले भी माइक्रोसॉफ्ट ने job कट किए थे। ये जनवरी का केवल डेटा आपके साथ हम शेयर कर रहे थे। सेल्सफोर्स जो कंपनी है उसमें 7,000, IBM 3,900, SAP 3,000 were other tech company that announce layoffs last month. So आपको यहाँ तक दिखाए। अब चलिए हम आपको ले चलते हैं Infosys के ऊपर में। Infosys ने भी अपने जो एम्प्लॉय है वो इंटरनल एग्जाम के आधार पर उनको हटा दिया।
न्यूज़ क्या है उसको देखते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए Infosys ने जो किया है वह देख लीजिए। Infosys allegedly fire 600 employees after they fail internal test. 600 employees को इसने हटाया है। Hundreds of fresher awaiting onboarding and Infosys for over 8 months after receiving an offer letter. देखिए काफ़ी लोग Infosys के ऑफर लेटर लेने के बाद भी ऑनबोर्डिंग का वेट कर रहे हैं। इसी बीच 600 EMPLOYEES को हटाने की भी बात आ रही है। अब देखिए Infosys का जो न्यूज़ है वो थोड़ा सा डिटेल हम समझ लें। Infosys जो IT sector है, यह देखिए, a fresher who was onboarded at the company in August 2022 told Business Today, I started working at Infosys in August last year. यानी अगस्त जुलाई के मंथ में ऑनबोर्डिंग हुआ था और उनका ट्रेनिंग भी हो गया था। And I was given training for SAP A B A P stream. Out of 150 in my team only 60 people passed the exam, जो कि आपका कुछ लोगों का मैसूर लोकेशन पर हुआ था और एग्ज़ाम जो गए थे वो काफ़ी अच्छे नहीं गए थे लोगों के और काफ़ी लोगों की ख़राब हो गए थे। यानी 60 पास हुए थे तो 150 में 60, यानी केवल 60 पास हुए, 90 फेल हो गए, ऐसा आप समझ सकते हैं, यानी 60% फेल हो गए। Rest all of us were terminated 2 weeks ago. जो हम लोगों का जो रेस्ट टर्मिनेट किया गया वो 2 सप्ताह पहले, यानी 15 दिन हो गया टर्मिनेट, टर्मिनेट कर दिया गया। From the previous batch freshers were onboarded in July 2022। इसका भी वीडियो हम अपलोड किए हैं, आप जाके देख सकते हैं। Nearly 85 freshers, freshers were terminated out of 150 after failing the test. So आप देखिए ये भी न्यूज़ डराने वाला है कि एक बार में 90 को आउट किया, एक बार में 85 फ्रेशर, फ्रेशर्स को आउट कर दिया। ये ट्रेनिंग के नाम पर किया। दरअसल प्रोजेक्ट इनके पास है नहीं और जो ग्लोबल इम्पैक्ट है वो भी बहुत ख़राब पड़ रहा है, जो इंडियन IT sector को भी अपने कब्जे में ले रहा है। So source claim that 600 employees have been terminated after failing the internal test. 2 weeks ago 208 freshers were fired after failing the FA test, जो ट्रेनिंग के दौरान होता है। In total around 600 freshers have been fired after failing the FA test in the past few months. So ये न्यूज है आपका। तो अब हम जो आपको बता रहे हैं वो इंडियन startup के लिए भी अच्छा न्यूज नहीं है। अब आप देखिए इस साइट को आप ओपन करके खुद भी देख सकते हैं, layoffs dot F Y I. 292 tech companies lay off 88,138 employed laid off in 2023, यानी जो जनवरी बीता है उसमें लगभग 88,138 EMPLOYEES ले ऑफ कर दिए गए। ठीक है, उसके बाद आप जब देखेंगे ये ब्लूमबर्ग का रिपोर्ट है, सीगेट है, आप देखिए यहाँ पर आप थोड़ा सा नीचे चले जाइए तो आपको कितने ले ऑफ हुए हैं ये सब आपको मिल जाएगा। ठीक है, सभी के नाम है, जैसे बैजूज हैं, बैजूज ने 1500 कर्मचारी को ले ऑफ किया है और वो आपको दिख रहा है यहाँ पे देखिए। ठीक है, एजुकेशन की कंपनी है और ये सभी आपको दिखेगा इसमें कितने ले ऑफ हुए हैं, ये अपडेट करता है साइट, तो आप इसमें कई कंपनियों के नाम देख सकते हैं और सभी इसमें इंडिया के startup कंपनी के रूप में हम लिए हुए हैं। अब जितने भी, अ, आता है यहाँ पर, अ, ले ऑफ का, अ, स्टेटमेंट, वो सभी अपडेट रहता है, तो आप इसमें भी देख सकते हैं। यानी जो पोजीशन है वो काफ़ी अच्छा नहीं है, आने वाले दिन में देखिए कैसा होने वाला है, हम आपको अपडेट करते रहेंगे। आज के लिए थैंक यू।